संसद की सुरक्षा में चूक के मामले को लेकर संसद के दोनों सदनों में हंगामा कर रहे सांसदों के निलंबन का मामला सामने आया है। लोकसभा से पहले 14 और आज 33 सांसदों को सस्पेंड किया गया है। वहीं राज्यसभा से आज 45 सांसदों को सस्पेंड कर दिया गया। आज सुबह से दोनों सदनों से कुल सड़सठ सांसद सस्पेंड कर दिए गए। आज दोनों सदनों से सस्पेंड किए गए सांसदों में कांग्रेस के अधीर रंजन चौधरी, डीएमके के टीआर बालू और दयानिधि मारन को और टीएमसी के सौगत राय का भी नाम शामिल है। कांग्रेस सांसद और लोकसभा में पार्टी के नेता अधीर रंजन चौधरी ने प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी से सुरक्षा उल्लंघन के मुद्दे पर संसद में बोलने का आग्रह किया। इस दौरान सदन में काफी हंगामा भी देखा गया। अधीर रंजन चौधरी ने रविवार को स्पीकर ओम बिरला को पत्र लिखकर सदन के तेरह विपक्षी सदस्यों का निलंबन रद्द करने का आग्रह किया था। आज सस्पेंड किए गए कुल 45 राज्यसभा सांसदों में से 34 को पूरे सत्र के लिए सस्पेंड कर दिया गया है, जबकि 11 को प्रिविलेज कमेटी के पास भेजा गया है। वहीं इस पे कांग्रेस अध्यक्ष Mallikarjun Kharge का एक बयान सामने आया है। बता दें कि सांसदों के निलंबन के बाद कांग्रेस अध्यक्ष Mallikarjun Kharge ने कहा कि निरंकुश मोदी सरकार सभी लोकतांत्रिक मानदंडों को कूड़ेदान में फेंक रही है। Mallikarjun Kharge ने सांसदों के निलंबन को लोकतंत्र पर हमला बताया। उन्होंने कहा कि पहले घुसपैठियों ने संसद पर हमला किया, अब मोदी सरकार संसद और लोकतंत्र पर हमला कर रही है। निरंकुश मोदी सरकार में सैंतालीस सांसदों को निलंबित करके लोकतांत्रिक मानकों को डस्टबिन में फेंका जा रहा है। वहीं उन्होंने कहा कि हमारी मांग है कि गृह मंत्री अमित शाह इस मुद्दे पर दोनों सदनों में बयान दें और इस पर चर्चा करें। वहीं कांग्रेस अध्यक्ष Mallikarjun Kharge ने राज्यसभा सभापति जगदीप धनखड़ को लेटर लिखा। इनमें उन्होंने कहा कि टीएमसी सांसद डेरेक ओब्रायन का सस्पेंशन हटा देना चाहिए। ऐसा करना संसदीय परंपरा का उल्लंघन है।